गुड़ा इमसी, नमस्कार सबको मैं डॉक्टर सुनीत अरोडा कंसल्टेंट चीफ मेडिकल अडवाईजर इमसी इम्मुनिटी सीरीज में आपका स्वागत करता हूँ फिर से पुना और आपके सामने आज का टॉपिक लेके आते हैं एलो संजीवनी जूस तो एलो संजीवनी जूस के बारे में हम लोग आज जानेंगे और इसके क्या घटक हैं और एक एक घटक क्या काम करता है और ओवराल ये जूस किस लिए हम देते हैं और कैसे इसको दिया जाए किस उम्र में, कितनी मात्रा में कैसे दिया जाए गुड आएमसी अनीता जी, आदिल जी हम आज का टॉपिक शुरू करते हैं एलो संजीवनी जूस का तो एलो संजीवनी जूस आप सबने देखा परखा, प्रयोग भी किया है और लोगों को पिलाया भी है और खुद भी पिया है और इसका स्वाद तो आप जानते हैं और इसका असर भी आपने देखा और कुछ जो आईरवेद का इसका बेस है कि ये कैसे बना, क्यूं बना ये मैं आपके साथ साज़ा करता हूँ तो इसका प्रयोग पहले समझें कि एलो संजीवनी जूस कहा कहा प्रयोग होता है और क्या क्या करता है शरीर में तो ये एक संपूरन शरीर को ठीक करने वाली चीज़ है और उसके साथ में सभी प्रणानियों को मजबूत करता है शरीर की प्रणाली मतलत कि जितने भी सिस्टम है जितने ओर्गन्स हैं, जितने दोश हैं उनको ठीक करता है और इसका एक main कारे जो है दर्द और सूजन घटाना भी है और ये बहुत उत्तम एंटी ऑक्सिदेंट है एंटी ऑक्सिदेंट अब तक हम सब लोग जान चुके हैं और एंटी ऑक्सिदेंट के नाते ये free radicals कम करता है और हमारे शरीर में अच्छे सेल्स का पुनुरुथन, अच्छे सेल्स का बढ़ना जल्दी करता है और ये एंटियॉक्सिदेंट्स होने के साथ साथ एक बहुत उत्तम डीटॉक्स है डीटॉक्स वर्ड जो आजकल बहुत चल रहा है वो बना है डीटॉक्सिफिकेशन से डीटॉक्सिफिकेशन का मतलब है कि विशैले पदार जो शरीर में एकत्र हो जाते हैं उनका शरीर से बाहर निकलना एक तो साधार्ण मल क्रिया होती है जिससे वो बाहर निकलते हैं दूसरा आईरवेद में कुछ ऐसी ओशदियां होती हैं जिनसे कि उनको सेल से सेल जो हमारे सेल हैं सेल्स में से भी विशाले पदार्द हम पेट में लाके उसको बाहर निकल सकते हैं तो उसको हम डीटॉक्स कहते हैं और आईरवेद के वैद के पास आप जाएं या आईरवेद के हॉस्पिटल में जाएं तो वहाँ पे वो पंच कर्म करने की बात करते हैं तो पंच कर्म अपने आप में एक डीटॉक्स की विधी है जिससे शरीर डीटॉक्स किया जाता है और विशाले पदार्थ बाहर निकाले जाते हैं जिससे शरीर वापिस शुद होता है अच्छे सेल्स बनते हैं और ये पाचन शक्ती बहुत अच्छी बढ़ाता है और अगनी बढ़ाएगा पाचन शक्ती अच्छी करेगा जब आंतों को ठीक करेगा तो और ये आंतों और मूत्र प्रणाली की पूरी लाइनिंग को साफ करता है और इसमें रक्त शोधक औशदियां हैं रक्त शोधक गुण है इसके खून साफ करने के जिसे हम कहते हैं और खून साफ करने के साथ साथ ये खून के हीमोगलोबिन बढ़ाता भी है तो रक्त वर्धक भी हम इसे बोल सकते हैं और तवचा का जो इस पे एफेक्ट है ये तवचा में एक चमकदार ग्लो पैदा करता है जो एक यौवन और अच्छे ओज का निशानी होती है और बाल भी अच्छे होते हैं ये स्मृती बढ़ाता है हमारी मेमरी, हमारी स्मृती शक्ती बढ़ाता है और हमारे स्ट्रेस को दूर करता है एंटी स्ट्रेस है बहुत अच्छा इसके अंदर और इसके साथ में जैसे हमें घवराट होती है कभी डर लगता है या दिल धड़कता है या anxiety हम कहते हैं वो होती है तो उस रोक को बहुत अच्छा ठीक करता है यह जिसे हम हिर्दे हिर्द्यर आईरवेद में इसका नाम है हिर्द्यर हिर्द्यर मतलब की हिर्दे की tonics जो है वो इसके अंदर है तो इसके साथ में पेट का तो यह मैंने आपको बताया यह है कि बहुत अच्छी औरशदी है जिसमें कब्स कम करता है अपच जो है शरीर की खाना खाने के बाद का भारीपन वो ठीक करता है और मल त्याग में मदद करता है मल अच्छा त्यागता है शरीर इससे और साफाई होती है तो इसी के साथ एक बीच बीच में मैं प्रेशन लेता हूँ कि सौरव सिंग जी ने पूछा कि यह किस जगा प्रयोग होता है तो सौरव जी आपकी प्रेशन का सबसे पहले सारा उतर मिल गया कि यह कहां कहां प्रेशन होता है और यह सब हमने देख लिया तो इसको मैं एक बार अगर आपके लिए रिवाईज करूँ दुबारा बताता हूँ तो शरीर के सारे सेल्स को ठीक करने में इसका प्रेशन है फिर यह दर्द और सूजन खटाएगा और यह अच्छा एंटी ऑक्सिडेंट है और डीटॉक्स करता है शरीर को और रक्त शोधक है, रक्त वर्धक है पाचन शक्ती बढ़ाएगा और तवच्चा को अच्छा वरन ने कहते हैं तवच्चा का वरन अच्छा करता है रंग अच्छा करता है और तो अच्छा कुछ अमकदार बनाता है और हमारी मेधा, स्मृत्ती, शक्ती, मेमरी, पावर बढ़ाता है और हमारे स्ट्रेस को दूर करता है, एंटी स्ट्रेस है और हिर्दे का टॉनिक है और आंतों का भी टॉनिक है आंतों को साफ करता है तो अब आप सोचिए कि यहां पे मैं एक प्रशन लेता हूँ बीच में हमारे योगेश्वर प्रसाज जी लगातार प्रशन करते रहते हैं और उन्होंने लिखा कि इसका नाम संजीवनी क्यों है और यह टिशूज में क्या सेल्स में क्या मेटाबॉलिजम करती है तो योगेश्वर जी आप देखिए कि इसका नाम संजीवनी इसलिए है कि संजीवनी का अर्थ होता है जीवन दाईनी जो जीवन देती है तो इसके जितने भी गुण हैं अगर कोई चीज आपके सारे शरीर के सारे सेल्स को ठीक करे आपका रक्त बढ़ाए आपके शरीर को डीटॉक्स करे आपके शरीर में अंटी आक्सिडेंट दे आपकी तवचा अच्छी करे आपको और आपके अंदर की सारी सूजन ठीक करे मसल्स की और मास्वेशियों की जोड़ों की तो वो अपने आप में जीवन दाईनी हो जाती है तो इसलिए इसको जीवन दाईनी कहा गया और इसलिए इसका नाम संजीवनी रखा गया कि संजीवनी इसलिए इसको बुलाते हैं तो ये मेटाबॉलिजम में क्या काम करती है जब हमारे सेल साफ हो जाते हैं सेल अच्छे हो जाते हैं तो अपने आप स्वता ही मेटाबॉलिजम अच्छा हो जाता है दीप चंदर जी आप फ़रा लेट आए हैं हम आज एलो संजीवनी जूस की बात कर रहे हैं और ये हम किस की बात करते हैं ये पहले प्रोमोस भी आते हैं आप अपना होमवर्क कीजिए उसको पढ़िए पहले और फिर जब आप सुनते हैं नोट्स बनाते हैं तो आपको जादा अच्छा काम करती है तो इसमें अब होता क्या है संजीवनी बनी कैसे है तो संजीवनी में नो घटक होते हैं जो हमारे बंगाल में बंगाल के लोग हैं हमारे साथ जुड़े हुए उनकी मेमरी के लिए बता दूँ कि इसको आप नो देवियों के रूप मान सकते हैं जो नौ घटक हैं, नौ दुर्गा के रूप, नौ काली के रूप और इसमें एक एक जो चीज पढ़ी हुई है वो बहुत कमाल की है जो उसका फॉर्मला बना हुआ है, वो बड़ा सोच के बनाए गया है तो इसमें पहला चो इसके नाम से ही है एलो, तो इसमें एलोवेरा है तो एलोवेरा का तो हमने एक पूरा अभी क्लास की थी पीछे और एलोवेरा के बारे में हमने सब जाना था कि एलोवेरा क्या करता है तो aloe vera के बारे में हम दुबारा नहीं बताएंगे आप उसको भी दुबारा देख सकते हैं कि aloe vera इसमें एक घटक है दूसरा सबसे important घटक है वो है गिलोए आजकल हम देखते हैं कि वाइरस को लेके और immunity को लेके बहुत सारी बाते हो रही है तो immunity के लिए मेरी कल भी एक दिल्ली में एक आयूश वे भाग के एक विज्ञाने के हमसे बात हो रही थी और वो कह रहे थे कि कुछ अगर हम एक immunity पे एक research करें किसी एक औशदी की तो हम एक औशदी को क्या ले सकते हैं तो हम कुछ लोगों का सबका ये मानना था common कि गिलोए से बढ़िया और शदी कोई नहीं है immunity को बढ़ाने में और सूजन घटाने में और रोगों से बुखार से लड़ने में और antiviral के रूप में भी तो इसलिए गिलोए का जो काम है हम लोग देखते हैं कि गिलोए का काड़ा हम बना के पीते हैं चाहे डिंगू हो हम तब भी डिंगी उसको डिंगी बोलते है एक्चुली तो जो हम डेंगी में हम डॉक्टर्स बहुत बोलते हैं कि गिलोए काड़ा बना के पीजिए और अब तो आम घरों में इतनी बात हो चुकी है कि जहां जरा सभी वाइरल होता है तो लोग गिलोए काड़ा पीना शुरू कर देते हैं तो इस बार देखिए कि अगले पिछले एक दो साल से जब से गिलोए के काड़े का प्रचलन आया है गिलोए के जूस लोगों ने पीने शुरू किये उससे वाइरल्स बहुत कम होने शुरू हो गए और इस बार तो देखिए जब मौसम बदला तो आप सब घर में हैं अच्छ जा है और हमें रोग नहीं हो रहे जो है वो अखबारों में न्यूज में दिख रहा है लेकिन अमूम अना देखिए कि लोग बड़े अच्छे हेल्दी हैं तो एक पॉजिटिव साइड है इसकी तो गिलोए जिसको टाइनोस्पोरा कहते हैं ये बहुत बड़ा घटक है इस आए या बच्चों को जल्दी खांसी जुकाम बगरा हो तो बड़ों को भी कई होते हैं जिसमें नाग बहती रहती है और छीके आती हैं इस चेंजिंग मौसम में सीजनल अलर्जी कहते हैं उसमें गिलोए अच्छा काम करता है तो गिलोए के सब फाइदे हैं यूज हैं फि जो की कमाल की वशदियां हैं जो अभी तक भी ये कहा जाता है कि हम लोग पीछे एक वैद समुदाय में हम लोगे कानफरेंस में थे तो एक बहुत नामी वैद ने खड़े होके स्टेज पर बोला था कि आयरवेज में जितना फॉर्मूला हमें आचारे चरक और शुशुद दे गए हम अभी तक उसका 30% भी परयोग नहीं करते हैं पुरा और अमूमन 10-20% हम लोग उसका परयोग करते हैं तो सोचिए कि कितनी बड़ा खजाना हमारे पास अभी भी पड़ा हुआ है और त्रिफला जिसे हम कहते हैं तो तीन चीजों से बनता है हरड, बहेड़ा और और इसका जो फॉर्मूला है यह अपने आप में बड़े कमाल की चीज़ है आप देखिए कि आवला जो होता है वो सारे शरीर की जो खून का संचार है सर्कुलेशन है उसको ठीक करता है उसकी इम्यूनिटी बढ़ाता है तो हमारी जतनी नाडियां खून की हैं उनको हरड नीचे का जो पेट है आप समझेए ना बड़ी आंत उसकी महाँशदी है और जब यह वहां से मल त्याग अच्छा होता है और आपका पेट साफ होता है आपको एक डीटॉक्स करता है हरड और उसके साथ में खून भी साफ करता है और आपके बहुत सारे रोग ठीक करत होता है इसको हम लोग नों रसायन भी बोला आमला की आमला को भी रसायन बोला हरड को भी रसायन बोला और दूसरा है बहेडा तीसरा तो बहेडा जो होता है इसका मुख्य काम हमारे फेफड़ों को ताकत देना और हमारी स्वास प्रणाली को ताकत देने का होता है तो आप देखिए कि आंवले से तो हमारा सारा शरीर का खून का दौरान ठीक हुआ बहेडे से हमारा स्वास प्रणाली फेफडे और स्वास प्रणाली ठीक हुआ और हरड से हमारी आते ठीक हुई तो ये तीनों वात, पित और कफ तीनों को ठीक करने वाले हैं और त्रिदोश हर हैं इसलिए इनको त्रिफला को भी परम रसायन बताया गया तो अब त्रिफला अपने आप में एक बहुत अच्छा डीटॉक्स भी है एक एंटी ऑक्सिडेंट भी है पाचन शक्ती भी बढ़ाएगा और आपका टॉनिक भी है और जिनका वजन भी बड़ा हुआ है वो लगातार लेने से उनका त्रिफला लेने से उनका कहीं भी जिसमें त्रिफला और गिलोए होता है एलोवेरा होता है उससे हलके हलके उसकी चर्बी घड़ जाती है जो एक्स्ट्रा चर्बी होती है ऐसा नहीं कि पतले लोग और पतले हो जाएंगे लेकिन जो ज़ादा चरबी हमने कठी की है बड़ी मेहनत से आलू की टिकियां और कचोडियां खाखा के वो कम हो जाती है और एक इसमें और घटक है ये हमारे तीन और दो पांच घटक पूरे हो गए एलोवेरा, गिलोए और हररबहीडा अबला फिर छटक घटक है इसमें वीट ग्रास वीट ग्रास होता है जब गेहूं के ज़ुआरे निकलते हैं तो उन ज़ुआरों में बहुत सारे मिनरल्स बहुत सारा क्लोरोफिल तत्व होता है तो उन ज्वारों का जूस बनाया जाता है वीट ग्रास जूस जिसे कहते है तो जो वीट ग्रास है वो उसको हम लोग उसको विदेश में USA में उसको ग्रीन बलड बोलते है हरा खून हरा खून ग्रीन बलड इसलिए बोला जाता है कि वो खून में पूरी अच्छा रक्त शोदक सफाई करकर और खून की मात्रा बढ़ाता है यानि कि खून में हीमोगलोबिन बढ़ाता है आपके रेड सेल अच्छे करता है और इसलिए वहाँ पे विदेश में इसका बहुत प्रचलन वीड ग्रास का कैंसर के रोगियों को दिया जाता है और थैलसीमिया के रोगियों को जिनका खून नहीं बनता या लगातार इनको अनिमिया रहता है उनमें वीड ग्रास काफी दिया जाता है तो वीड ग्रास का एक इसमें प्रयोग है जो खून साफ करके रक्तकन बढ़ाएगा खून बढ़ाएगा फिर इस सात्वा जो इसमें घटक है वो अश्वगंधा है तो अश्वगंधा जो है वो अपने आप में एक बड़ी उत्तम उच्दी है और उत्तम रसायन है रसायन का मतलब हुआ टॉनिक्स तो अश्वगंधा कहां काम करता है देखिए अश्वगंधा के नाम में जैसे है तो उसका अर्थ है कि उसकी जड़ है एक पौधा होता है जो हमें आम जंगली जगा पे मिलता है उसकी जड़ जो होती है मोटी सफेद जब हम उसको घिसते हैं तो उसमें घोड़े की गंद सी आती है जैसे हम घोड़े के अस्तबल में जाएं तो एक घोड़ों की गंद होती है तो वो घोड़े की गंद सी आती है तो इसलिए उससे पहचान करने के लिए उसका नाम रख दिया गया अशुगंधा ताकि एक आम जब कोई उसको एकत्र करने जाए तो उसकी गंद से पहचान ले की क्या है तो उसकी जड़ जो है वो प्रयोग होती है जड़ में नैचुरल प्रकृतिक स्टिरॉइड होते है जिसको स्टिरॉइड होते है तो जहां पर मासपेशिया कमजोर है जैसे कि हमने कहा कि किसी बिमारी से कोई रिक्ती उठा और उसकी कमजोरी है मासपेशियों की वो उठके चल फिर नहीं पारा जादा तो उसमें अशुगंधा बहुत अच्छा काम करता है जो हमारे युवा बच्चे हैं जो जिम जाते हैं और बॉडी बनाते हैं और मसल्स बनाने में चुक होते हैं और जिम में जाके वो कुछ न कुछ वहां का केमिकल्स प्रोटीन वगरा खाते हैं जो नुकसान करता है उसकी जगा अश्वगंधा और हमारा देखिए जो हमारा प्रोटीन पाउडर भी है उसमें भी अश्वगंधा मिला हुआ है तो अश्वगंधा का प्रयोग यही है कि वो हमें ताकत देता है हमारी मसल्स को हमारी मास पेशियों को ताकत देगा और एक और अश्रोगंधा का प्रयोग बहुत अच्छा है जो immunity बढ़ाता है अश्रोगंधा immunity बढ़ाएगा और हमारे रोगों से लड़ने में खास तोर से जो खासी जुकाम और श्वास के रोग हैं जैसे की दक्षन भारत के वैद जो हैं वो अश्रोगंधा को सास के रोगों में श्वास दमे के रोग में बहुत देते हैं बहुत प्रयोग करते हैं तो वहाँ पे दमे में इसकी दमे के रोप में इसकी और शदी प्रयोग जादा है तो इसलिए अश्वगंधा का प्रयोग जगा है आप देखें मसल्स को बढ़ाना, मास पेशियों को ताकत देना, शरीर को ताकत देना और बुढ़ापे को रोकना और उसके साथ में श्वास आपकी फेफ़ड़ों को ताकत देना ये सब चीज़ों का अश्वगंधा का प्रयोग है फिर इसमें दो और बहुत कमाल की चीज़ें है जिससे ये कंप्लीट होता है, जिससे हम संजीवनी कहते हैं एक है अरजुन अरजुन का पेड हम देखते हैं, लगा होता है सडकों के किनारे, खेतों के किनारे, खेतों के किनारे, खेतों में तो अरजुन का वरिक्ष जो है उसकी चाल का इस्तमाल होता है और अरजुन की चाल जो है ये रिशी मुनियों ने पहले देखा कि ये बहुत उत्तम हिर्दे टॉनिक है हार्ट की टॉनिक है तो जो इसकी चाल जो है अरजुन की इसको आईरवेद में दूद में उबाल के पिलाया जाता है और इसको हिर्दे रोगियों को दिया जाता है जिनका हिर्दे कमजूर होता है उनके हिर्दे को ताकत देने के लिए लेकिन जिनको हिर्दे रोग नहीं है जो बिलकुल स्वस्त हैं उनको अरजुन की क्या जरूरत है तो अरजुन क्या करता है कि हिर्दे को बल देता है जैसे कि अगर आपकी आयू 40 साल की है तो आपका हिर्दे भी तो 40 साल का है तो 20 साल का नहीं है और आगे आने वाले समय में हिर्दे 50 साल का होने वाला है 20 का नहीं होने वाला तो हिर्दे एक ऐसी pump है जो लगातार 24 गंटे आपके एक सेवक की तरह बिना अराम किये एक सेकंड का आराम किये आपकी duty आपकी सेवा करता रहता है दढ़कता रहता है वो बलड पंप करता रहता है तो उसकी ताकत के लिए उसकी अपनी मास्टेशियों की थाकत और खून की नाड़ियों की ताकत के लिए अरजुन बहुत अच्छी औशदी है और दूसरा अरजुन का एक और प्रयोग है जो हिर्दे के इलावा AireVên में इस्त्माल होता है जहां पर हड़ियों की कमजोरी है जिसे हम ऑस्टियो परोसिस कहते हैं कि हड़ियां कमजोर हो गई और बढ़ापे में उसमें जल्दी हड़ि तूट जाती है या किसी का कैलिशियम और विटामिन डी कम हो गया और हड़ियां कमजोर हो गई तो उसमें अर्जुन जो है वो हड्डियों को मजबूत करेगा, हड्डियों में ताकत देगा और हड्डियों का भारीपन बढ़ाएगा तो आस्टियो पूरोसिस को ठीक करता है अर्जुन जो इसमें नौवा तत्व है वो है ब्रामी ब्रामी जो है वो सबसे बड़ा मेदेर असायन है वो ब्रेन टॉनिक है तो जहां पे मेमरी की प्राबलम है चाहे बच्चों में बड़ों में बड़ों में जादा जो स्ट्रेस की बज़े से मेमरी का एफेक्ट आता है उसमें ब्राहमी बहुत अच्छा काम करता है और स्ट्रेस दूर करने में भी अश्वगंदा और ब्राहमी मिलके बहुत बढ़िया बहुत उत्तम है जहांपे हमें स्ट्रेस हो या तनाव रहता है जिसको जादा सोचने की आदत है जिसका दिमाग का काम जादा है उन में अश्वगंधा और ब्राहमी एक उत्तम रसायन माने जाते है और ब्राहमी का एक और प्रयोग है कि ब्राहमी को brain tonic की जगा जयसे हम लोग उमर में aging में कमपबात होता है और उस के साथ में बढ़ापे में हाथपे होड़े से brain weak हो जाता है और Alzheimer's की problem दिस तरह की आती है तो अश्वगंदा, ब्रामी और ये सब चीज़े लेने से लगातार हमारा brain aging पे नहीं जाता और prevention रहती है उसका रोक ठाम रहती है और ब्रामी का एक और प्रयोग है बहुत अच्छा कि ब्रामी brain के इलावा ब्रामी हमारे cells में काम करती है और कुछ जगा पे इस पे cancer में भी research हुई है कि ब्रामी का काम cancer रोधी तत्वों के में है ब्रामी के अंदर जो glycosides होते है तो एक बार मैं इन नौ औश्वधियों को दुबारा आपके लिए repeat करता हूँ दुबारा revise करता हूँ एक है aloe vera जो इसके नाम में भी है एक है गिलो दूसरी गिलो गिलोए जिसे हम गिलो भी कहते हैं गिलोए और त्रिफला जिसे हरर बहेडा आवला तीन चीज़े हो गई वीट ग्रास अश्वगंधा अरजुन और ब्रामी तो इन सब का मिश्रन एक जूस के रूप में आप देखिए कि इसमें बहुत सारी चीज़े हैं जो जूस के रूप में जादातर कोई कंपनी नहीं बनाती है और कहीं अवेलिबल नहीं होते हैं जैसे कि अरजुन का जूस कहीं नहीं मिलेगा आप धूंडें तो नहीं मिलता अशोगंदा का जूस नहीं मिलता वीड ग्रास का मिल जाता है त्रिफला का मिल जाता है गिलोए का लेकिन इन अशोगंदा का जूस अरजुन का जूस ये नहीं मिलते हैं ब्रामी का जूस नहीं मिलता है और गिलोई का जूस कम मिलता है तो ये जब चीज़ें जूस के रूप में आती है और जूस भी ऐसा जिसका स्वार ऐसा है कि एक बच्चा भी पी सकता है अब तरिफला थोड़ा कड़वा होता है गिलोई काफी कड़वी होती है लेकिन ब्रामी में भी कड़वाट है लेकिन आप देखिए जूस में कड़वाट नहीं होती वो एक ऐसी विदी से बनाये हुआ है कि उसको बच्चे भी सेवन कर सकें महिलाएं भी कर सकें जो सुआद की बहुत पार्खी होती है महिलाएं तो उसमें इसका सुआद अच्छा है और आप पिला सकते हैं अब इसकी मातरा की बात आती है कि किस उमर में और कैसी मातरा दी जाए तो क्योंकि इसमें ऐलोवेरा है इसलिए जो हमने ऐलोवेरा के चैप्टर में भी आपको बताया था कि सिर्फ प्रेग्नेंसी में जहां पे गरभावस्ता है वहां पे इसका प्रयोग ना किया जाए क्योंकि ऐलोवेरा है ऐलोवेरा को हम लोग बचाते हैं प्रेग्नेंसी में नहीं देते और क्योंकि तरिफला भी है पेट साफ करने वाला है तो हम सिर्फ pregnancy में मना करते हैं कि गर्भावस्ता में इसका प्रयोग ना करें और उसके इलावा सारे वय में 5-3-4 साल की उमर से 5 साल की उमर से सोचिए 5 साल से 100 साल तक किसी भी उमर में इसका प्रयोग किया जा सकता है बच्चों में हम इसको एक चमच प्रति दिन या एक चमच दिन में दो बार से शुरू कर सकते हैं और जो बड़े बच्चे हैं उनमें दो दो चमच दे सकते हैं जिसको हम 10 से 15 ml कहते हैं और जब हम 18 के उपर की बात करते हैं तो वो व्यसक या 42 किलो के उपर या 18 के उपर जब हम कहते हैं कि उमर हो गए या बजन हो गया तो पूरी adult dose हो जाती है तो adult dose इसकी जो है वो वैसे तो 30 ml है जो निर्धारित है 30 ग्राम 30 ml जो इसका नाप है सुबह शाम लेने का लेकिन मेरा अपना एक निजी प्रयोग ये होता है कि आईरवेद हमेशा अच्छा काम करता है जब हम शुरू में उसकी dose हाई देते हैं बढ़ाते हैं तो वो है जैसे कि हम पहली बोतल अगर हम कहें तो 50 ml सुबह शाम की मात्रा में 10 दिन में खतम करें तो जब हम 50 ml की मात्रा लेते हैं सुबह शाम तो शरीर में एक दम काम करना शुरू करती है और बहुत अच्छे रिजर्ट्स दिन तक काम कर चुकी होती है उसके बाद हम उसे 30 ml पे ले आते हैं और उसके बाद वाली तीसरी जब हम कहते हैं हम तीसरा कोर्स शुरू करते हैं तो उसको हम 20 ml पे भी रख सकते हैं और इसको जब भी शुरू करते हैं तो कम से कम तीन महीने हम किसी भी रसायन को अगर धम दे हैं तो कम से कम तीन महीने या सौ दिन का एक कोर्सम मान के चलते हैं कि ये दिया जाना चाहिए तभी शरीर में उसके अच्छे रिजल्ट्स नजर आते हैं और रोगों से लड़ने की शक्ती हमारी बढ़ती है इस चीज़ में तो इसमें मैं दो और प्रशन लेता हूँ जो बीच में मैंने उत्तर दे दी हैं उसके लावा जो और प्रशन आये थे तो सरिता सिंग जी पूछती है कि एलो संजीवनी जूस क्या बालों की ग्रोथ में और इन सब चीज़ों में हमें फायदा देगा हेर प्रॉबलम्स में बिल्कुल सरीदा जी हमने देखा कि जब बालों की ग्रोथ में वीट ग्रास भी काम करता है और अश्वगंधा भी काम करता है और त्रिफला भी बालों के लिए बहुत अच्छा है और अरजुन भी हड़ीयों की ताकत बढ़ाता है तो इस तरीके से ये बालों की जो ग्रोथ है पहले तो बालों का जढ़ना रोक सकता है उसके बाद बालों की ग्रोथ में हल्प करेगा और बाल अच्छे भी होंगे इसमें लेकिन अगर हम सिर्फ बालों की बात कर रहे हैं तो हमें साथ में ओमेगा के कैपसूल जरूर खाने चाहिए और कैलशियम्स खाना चाहिए ताकि और हमें कैलशियम और ओमेगा मिले जो हमारे प्रोडक्स है और जैसिंग जी पूछते हैं कि जॉइन्ट पेंस में इसका क्या योग है क्या प्रयोग है तो जैसिंग जी देखिए जॉइन्ट पेंस में जो सूजन रोधी और जो सूजन घटाती हैं वो काम करती है और इसमें सबसे बड़ी सूजन घटाने वाली है गिलोए तो गिलोए क की पूर्टी की बात करें तो आमले के अंदर प्राकरतिक कैल्शियम है अश्योगंधा में है प्राकरतिक कैल्शियम और इस तरह इसके अंदर प्राकरतिक कैल्शियम भी है अगर आप देखें तो अगर ये बॉटल को आप बिलकुल एक कांच की शीशी में रख लें तो नीच अगर हमें दिखता है कि calcium की कमी है joints के साथ तो हम अपना जो बाखी calcium का supplement है वो भी जरूर दें और उसके साथ में omega और joints के जो और problems की है वो भी साथ दें तो उसके साथ में ये सर्जीवनी हर सरा की रोग में काम करेगा और आपने कोई भी और गोली या capsule अगर आप supplement के रूप में ले रहे हैं उसके साथ में ये एक complete juice है अर्शिना जी पूछते ही है कि सोरियासिस में दे सकते हैं बिल्कुल दे सकते हैं क्योंकि सोरियासिस में हम रग्त शोधन की बात करते हैं तो गिलोए त्रिफला ये दोनों सोरियासिस में काम करते हैं और ब्रामी भी सोरियासिस में research है कि काम करता है तो सोरियासिस की जो भी विशदी हैं में उनके साथ में हम इनको मिलागा के देख सकते हैं तो ये आज का हमारा चछटा lesson था एलो संजीवनी जूस के बारे में और आपसे परसों दुबारा मुलाकात होगी नए टॉपिक पे आप टॉपिक देखते रही है जो आपका आएगा और उस टॉपिक के साथ थोड़ा सा पहले पढ़ लेंगे उसके बारे में तो आप मेरे साथ जोड़ने में आपको बहुत मज़ा आएगा और उसके बाद एक बार दुबारा पढ़ लीजे और उसको तीन बार जब आप एक टॉपिक पढ़ लेंगे तो उसको आपकी मास्ट्री हो जाएगी और आपको दुबारा नहीं पढ़ना पढ़ेगा तो आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद और मैं डॉक्टर सुनी तरोडा आपका धन्यवाद करता हूँ सुनने के लिए और साथ में जोड़े रहने के लिए गुड़ाएमसी आपका बुड़ाएमसी तरोड़े डुड़ाएमसी